omshanti. अब हम पहुँच गए हैं 19 नवंबर के ईश्वरीय वरदान में। परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम एक व्रता में रहें, मतलब कि एक की ही हम साधना, एक के ही साथ व्रत, मतलब उसी के बारे में सोचें और चीज़ों में हमारा ध्यान ना जाए। तो इसको हम थोड़ा और विस्तार से समझेंगे। परमात्मा कहते हैं एकव्रता के राज को जान, ये राज है को जान, वरदाता को राज़ी करने वाले, है ना। जैसे कि अगर आपके किसी रिलेशनशिप में अगर आप हैं, हस्बैंड वाइफ हों, भाई बहन हों, माता पिता हों, तो हस्बैंड वाइफ का अगर आप रिलेशनशिप ले लीजिए तो उसमें अगर आप देखते हैं कि कोई किसी और को चाहना शुरू कर देता है, वाइफ को छोड़ करके या हस्बैंड को छोड़ करके, तो वो उसको एक व्रता नहीं कहेंगे। तो फिर उसमें हम औरों को राज़ी नहीं कर पाते हैं। मतलब हमारा जो पार्टनर है, हमारा जो फ्रेंड है, हमारा जो साथी है, वो हमसे राज़ी नहीं होता है, वो अपने आप को निछावर करने के लिए हमारे साथ में राज़ी नहीं होता है। ये सेम जो लॉ है ये परमात्मा के साथ भी चलता है, क्योंकि परमात्मा भी एक आत्मा है, तो वो कहते हैं, लेकिन इसमें फ़ायदा हमारा है एक्चुअली, उनका तो फ़ायदा कुछ नहीं है, इसमें फ़ायदा हमारा है। लेकिन परमात्मा इस तरीके से हमें राज़ी कराते हैं, कहते हैं एकव्रता के राज को जान, वरदाता को राज़ी करने वाले सर्व सिद्धि स्वरूप भवा। वरदाता बाप के पास अखूट वरदान है, जो जितना लेने चाहें खुला भंडार है। ऐसे खुले भंडार से कई बच्चे संपन्न बनते हैं और कोई यथाशक्ति संपन्न बनते हैं। यथाशक्ति मतलब कि हमारे अंदर कितनी शक्ति है कि हम किसी संबंध को निभा पाएँ या किसी संबंध में हम प्यार से चल पाएँ या किसी संबंध को हम आगे बढ़ा पाएँ, वो हमारी शक्ति है। सबसे ज़्यादा झोली भरकर देने में भोलानाथ वरदाता रूप ही है। सिर्फ उसको राज़ी करने की विधि को जान लो तो सर्व सिद्धियां प्राप्त हो जाएंगी। राज़ी करने की विधि क्या होगी? एक को ही देखना। कहते हैं ना कि एक शादी के बाद में ना लग जाती है, इतना इधर देखना उधर देखना है। तो परमात्मा की हम आत्माएं सजनी, परमपिता परमात्मा हमारे साजन, ना इधर देखना ना उधर देखना। तो वरदाता को एक शब्द सबसे प्रिय लगता है, एक व्रता, एक के व्रत में रहना, संकल्प। स्वप्न में भी दूजा व्रता ना हो, मतलब किसी और से लगाव या मोह या प्रेम ना हो, सारा प्रेम परमपिता परमात्मा से। तब जाके सुख शांति मिलेगी, खुशी मिलेगी और सारे ज्ञान को समझ पाएंगे। ज्ञान तभी समझ आता है, मुरली का जो ज्ञान है तब समझ आता है जब हम एक से प्यार करते हैं। वृत्ति में रहे मेरा तो एक दूसरा ना कोई, जिसने इस राज को जाना उसकी झोली वरदानों से भरपूर रहती है। वो फिर औरों के कारण, औरों के विघ्नों के कारण वो रुकता नहीं है। और अगर बोले कि नहीं, क्यों करते हो, क्यों तपस्या करते हो, अभी उम्र कौन सी हुई तुम्हारी तपस्या करने की, बहुत लोग बोलते हैं।
है ना, अभी तो खेलने कूदने का टाइम है, अभी तो एंजॉय करो, ये तो साठ सत्तर के बाद में ये सब कुछ करना पड़ता है spirituality. लेकिन जिसको एक बारी परमात्मा का प्यार मिल जाता है तो उसके सामने ये जो विघ्न आते हैं वो उसको भी पार कर लेते हैं, क्योंकि वो एक की बात सुनते हैं, सबकी बात नहीं सुनते हैं। उसकी झोली वरदानों से भरपूर रहती है। तो ये सिखाया जाता है brahmakumaris में, आप भी आकर के इस राज को समझें, क्योंकि ये समझने वाली चीज़ है, सिर्फ बोल करके सुनने वाली चीज़ नहीं है। सुनने में तो मीठी लगेगी, लेकिन समझने में और भी मीठी। omshanti इसके साथ।